हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Aligarh Muslim University 2024 में एडमिशन लेना चाहते हैं, आज हम इस वीडियो में एएमयू के काउंसलिंग के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आपको मालूम है कि एएमयू के लगभग ज़्यादातर कोर्स का रिजल्ट आ चुका है। ऐसे में स्टूडेंट का डाउट्स है, कई सारे डाउट्स हैं। एक तो ये है कि कई ऐसे कोर्स है जिसके काउंसलिंग शेड्यूल नहीं है, कई ऐसे भी कोर्स है जिसका शेड्यूल आ रखा है, और कई ऐसे भी कोर्स हैं जिसका काउंसलिंग ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। हम इन तीनों के बारे में बात करेंगे। साथ ही जो स्टूडेंट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर चुके हैं उनका काउंसलिंग हुआ है या नहीं, कैसे पता चलेगा ये। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आप किसी भी कोर्स में काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने वाले हैं या करेंगे, इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। इससे फ़ायदा ही होगा कि आपको पहले ही पता चल जाएगा कि एएमयू का काउंसलिंग किस तरीके से होता है। तो सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और आपको सर्च कर लेना है एएमयू एग्ज़ाम कंट्रोलर। अगर आप इस चैनल पे पहली बार हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लिए, साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए क्योंकि फ़ायदा आपका होने वाला होगा। जो भी एएमयू से रिलेटेड अपडेट्स होंगे वो आपको पता चलते रहा करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये रहा आपका ऑफिस ऑफ द कंट्रोलर का ऑफिशियल वेबसाइट। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। आने के बाद इस तरीके का आइकन दिखेगा। फिलहाल जो रिसेंट अपडेट आए वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे अगर हम बात करें eleven science and diploma, humanities and commerce, इन सभी का काउंसलिंग जो है वो कल से स्टार्ट होने वाला है। तो वो थोड़ा सा इन शॉर्ट में समझा देते हैं। बाकी ये है कि फर्म लिस्ट फर्स्ट क्या है ये भी थोड़ा अभी बता देते हैं। पहले देखिए, फर्म लिस्ट फर्स्ट का मतलब ऐसे समझ लीजिए कि पहला लिस्ट, फर्म लिस्ट का मतलब समझ लीजिए पहला लिस्ट। देखिए राउंड वन इस बार इन्होंने लिख दिया है। खैर, तो जो राउंड वन में होगा ये कि पहला सिक्स जुलाई से एट जुलाई के बीच में आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। जितने भी कैंडिडेट्स हैं, चाहे वो सेलेक्टेड हो, वेटिंग हो या किसी भी लिस्ट में नाम आया हो एम में, वो स्टूडेंट को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होगा और उसका डेट सिक्स जुलाई से एट जुलाई मिला है। उसके बाद नाइन जुलाई से इलेवन जुलाई के बीच में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और ये वेरिफिकेशन जो है लगभग आपका आपका जो है थर्टीन जुलाई तक चलेगा। ये आपका वेरिफिकेशन की बात करें तो। वही नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें तो पहला लिस्ट जो तैयार होगा यानी कि फर्म लिस्ट फर्स्ट जो रेडी होगा उसके अगर हम बात करें तो उसके हिसाब से देखा जाए तो एक सेकेंड, वो फर्म लिस्ट फर्स्ट जो रिलीज़ किया जाएगा वो आपका होगा फोर्टीन जुलाई से फिफ्टीन जुलाई के बीच में और सिक्सटीन जुलाई से एटीन जुलाई के बीच में आपको पेमेंट करना पड़ेगा। यही आपका फर्म लिस्ट फर्स्ट कहलाएगा, ठीक है। और ये अब जब अगर बाय the way इसमें बच्चे एडमिशन नहीं लेंगे तो उसका बाद फिर फर्म लिस्ट सेकंड आएगा यानी राउंड टू चलेगा, इस तरीके से राउंड थ्री चलेगा। तो पहला जो कंप्लीट पहला लिस्ट का या फर्स्ट राउंड में जो एडमिशन होने वाला होगा वो टिल नाइनटीन जुलाई तक चलेगा। बाकी इसमें फिर से बार बार पढ़िए, समझिए। हालांकि हमने समझा दिया है कि कब आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई होंगे, कब आपको काउंसलिंग करना है और कर, कब आपको पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट करने का ये डेट रहेगा, ठीक है। नॉर्मली पहले लिस्ट में जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको ही मौका मिलेगा। और मैं सिर्फ इलेवेंथ की बात नहीं कर रहा हूँ, ऐसा है जितने भी कोर्स हैं सभी कोर्स के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। तो एक तो वो हो गया। दूसरा है जैसे कि आपको मालूम है कि एएमयू ने जो है BSc, BTech, BSc paramedical और डिप्लोमा, इन सब का काउंसलिंग शेड्यूल निकाला। और इसके साथ साथ इन्होंने जो है, एक सेकेंड, यहाँ से पता चलेगा काउंसलिंग शेड्यूल के बारे में, यहाँ से, और ये ये रहा शेड्यूल के बारे में, तो यहाँ से आपको पता चल पाएगा। बाकी है कि हमने डिटेल ऐसे तो बताया है, लेकिन एक बार फिर से रिमाइंड कर दें कि बीटेक हो गया, बीएससी नर्सिंग हो गया, बीएससी डिप्लोमा हो गया, paramedical, BRTT, library science for language, biotechnology, MBA, MBA IB, MBA Islamic studies, MBA hospital administration, MBA agri business, MBA LLM, MSW, MA mass communication, BLLB, इन सभी का काउंसलिंग ऑलरेडी ऑन गोइंग है, अभी चल रहे हैं। सवाल ये कि काउंसलिंग आपका कहाँ से होगा, तो आपके ही वेबसाइट ऑलरेडी एएमयू ने ओपन कर रखा है, आप वेबसाइट पे आएंगे, या इवन अभी एलेवेंथ वाले स्टूडेंट हो, अभी फ़िलहाल जो है बी ऑनर्स और बीएससी का नहीं आया है, और अब और भी ऐसे कोर्स है जिसका काउंसलिंग शेड्यूल नहीं आया है, तो उसका भी दो से चार दिन में आ जाएगा, लेकिन वीडियो एंड तक देखिए सभी लोग। अब यहाँ पे आप देखें, नोटिस करेंगे तो ये है ऑनलाइन काउंसलिंग का पोर्टल। इसी ऑनलाइन काउंसलिंग पोर्टल से आपका काउंसलिंग होगा। तो अभी हम जो बात करने वाले हैं, जैसे नए स्टूडेंट के लिए तो ये कि कल हम वीडियो बना देंगे सिक्स वाले का, और वो जो सिक्स वालों का, ये सॉरी एलेवेंथ वालों का जो हम कल काउंसलिंग पे वीडियो बनाएंगे उसको देखिएगा, और वही वीडियो जो है बीए वाले भी स्टूडेंट देख लेंगे, बीएससी वाले स्टूडेंट भी देख लेंगे, सारे कोर्स के स्टूडेंट कल जो मैं वीडियो बनाऊंगा उसको ज़रूर देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि एएमयू काउंसलिंग कैसे हो रहा है। इवन सेल्फ फाइनेंस का भी प्रोसीजर हम बता देंगे कि सेल्फ फाइनेंस वालों को कैसे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। खैर, तो यहाँ पे आपको जो स्टूडेंट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर चुके हैं उनको ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना होगा। और अभी हम आपको दिखाने वाले हैं कि जो स्टूडेंट कल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किए थे उनका काउंसलिंग हुआ कि नहीं, कैसे पता चलेगा, वो अभी दिखा देते हैं। हाँ, नए स्टूडेंट जो होंगे उनको क्या करना पड़ेगा, जो न्यू स्टूडेंट है उनको साइनअप पे जाना पड़ेगा, लेकिन कब, जब उनका काउंसलिंग स्टार्ट होगा तब। जब साइनअप पे जाएंगे इस तरीके का डिटेल आएगा, ये सारा डिटेल फिल करेंगे, फिर सबमिट पे क्लिक करेंगे तो फिर आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ओटीपी जाएगा, वेरीफाई करने को कहेगा, पहले ईमेल आईडी डालना पड़ेगा, फिर वेरीफाई करने को कहेगा, फिर मोबाइल नंबर डालने को बोलेगा, फिर वेरीफाई करने को कहा जाएगा, एंड then फिर अगेन आपसे पासवर्ड बनाने को कहा जाएगा और फिर पासवर्ड टाइप करेंगे। फिर इस तरीके से आपका लाइक काउंसलिंग का पहला स्टेप कंप्लीट हो पाएगा। फिर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, फिर आपको choice select choice subject choice यानी कि कोर्स चॉइस करना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा। इस तरीके से आपका काउंसलिंग हो पाएगा। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कि आपका काउंसलिंग हुआ कि नहीं, ये कैसे पता चलेगा, तो आपको क्या करना है, ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन पे क्लिक करना है। तो अभी हम क्या करते हैं, ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करते हैं। आप ये देखिए कि मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी टाइप कर दिया है, पासवर्ड भी टाइप कर दिया है, और इसके बाद लॉगिन वाला पैनल पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन वाला पैनल पे क्लिक करेंगे तो इस टाइप का आइकन आ जाएगा। थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, मतलब जो भी स्टूडेंट लॉगिन करेंगे थोड़ा सा टाइम देंगे तो इस तरीके का और डिटेल्स शो करने लगेगा यहाँ पे। और आपने किस कोर्स में ऑनलाइन काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करा वो दिखेगा, आपका नाम दिखेगा, और साथ ही आपका ये एप्लीकेशन नंबर, यहाँ पे आपका रोल नंबर, और उसके बाद कोर्स ऑफर वाला सेक्शन ब्लैंक दिखेगा। क्यों? क्योंकि अभी जब आपका काउंसलिंग हो जाएगा, जब पेमेंट का बारी आएगा तब आपको दिखेगा, यानी यानी एएमयू के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के बाद एएमयू अगर आपको कोई सब्जेक्ट दे देगा तो देने के बाद आपको इस वाले सेक्शन में पता चलेगा भाई हमें कौन सा सब्जेक्ट मिला है। तो बी ऑनर्स फॉरेन लैंग्वेज में अभी काउंसलिंग हुआ है, काउंसलिंग हुआ यानी ये कैसे पता चलेगा, तो ये स्टेटस वाले सेक्शन में आपका सबमिटेड का ऑप्शन आएगा। अगर जिस भी कैंडिडेट्स का स्टेटस वाले सेक्शन में सबमिटेड का ऑप्शन आ रहा है, इसका मतलब आपका काउंसलिंग हो चुका है। अगर आपका ये सबमिटेड ऑप्शन नहीं आ रहा है, इसका मतलब काउंसलिंग नहीं हुआ है। तो इसीलिए याद रखिए। और अगर काउंसलिंग नहीं हुआ है तो यानी आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, सिंपल सी बात है। आप सिलेक्शन लेने के बाद यानी मेरिट लिस्ट में यानी रिजल्ट के पीडीएफ में नाम आने के बाद भी आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। कब? अगर आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे सही से, यानी गलती करेंगे जहाँ, तो यहाँ पे अगर सबमिटेड का ऑप्शन आ रहा है, इसका मतलब आपका काउंसलिंग हो चुका है। अब आगे का काम क्या होगा, एएमयू आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेंगे, उसके बाद आपका फिर क्या होगा, वेरीफाइड का ऑप्शन आएगा। वो अब मैं आगे दिखा रहा हूँ थोड़ा सा। जैसे कि आप यहाँ पे देखिएगा, जैसे एक स्टूडेंट है जिसका बी ऑनर्स फॉरेन लैंग्वेज में भी और BALLB में हो रखा है, तो जिसका दो तीन दो कोर्स में होगा उनके पास ऑप्शन आता है ऐड करने का, तो वो जैसे एक ही आईडी से आपका दो कोर्स में काउंसलिंग कर सकते हैं, वो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ऐसा अगर होगा तो आप हमसे पूछ लीजिएगा। खैर, तो अभी देखा जाए तो यहाँ पे सबमिटेड शो कर रहा है, इसमें भी सबमिटेड और मॉडिफाई का ऑप्शन आ रहा है। इससे साफ पता चलता है कि इनका बी ऑनर्स फॉरेन लैंग्वेज का और BALLB का काउंसलिंग हंड्रेड परसेंट हो चुका है। ठीक, हाँ, अब कई ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका यहाँ पे अगर नॉट अगर ऐसा यहाँ पे आ रहा हो, अगर आपका इस वाले सेक्शन में प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, नॉट सबमिटेड लिखा हुआ लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब आपका काउंसलिंग नहीं हुआ है। मतलब आपको कैसे पता चलेगा कि आपका काउंसलिंग नहीं हुआ है, तो आप नॉट सबमिटेड, ये सबमिटेड वाले सेक्शन में नॉट सबमिटेड लिखा हुआ आएगा और मॉडिफाई वाले सेक्शन में प्रोसीड का ऑप्शन आएगा। अगर ऐसा आ रहा है इसका मतलब आपका काउंसलिंग नहीं हुआ है। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, जो भी स्टूडेंट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे सबका सबमिटेड आना चाहिए। अब इसके बाद आगे क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा। किसी का मान लीजिए डॉक्यूमेंट रिजेक्ट रिजेक्ट हो जाता है तो उसको इसी इस वाले सेक्शन में अपलोड करने का ऑप्शन आएगा फिर से कि भाई फिर से वो डॉक्यूमेंट अपलोड करिए और फिर से यहाँ पे सिंबल चेंज हो जाएगा। ये कब होगा, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का इन्होंने जो शेड्यूल बताया है उस डेट में। इसलिए उस डेट में भी यानी तीन चार दिन का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का इन्होंने जो टाइम लिया है उसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, नहीं देंगे तो उसमें भी आपका एडमिशन कैंसिल होने का चांस है। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखना। तो मैंने आपको काउंसलिंग से रिलेटेड बता दिया कि किसका हुआ है किसका नहीं हुआ है। एलेवेंथ वालों का कल से स्टार्ट होने वाला है, बीए वालों का जो है आने वाले टाइम में आएगा तो इन्फॉर्म किया जाएगा। बाकी काउंसलिंग में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा मैंने बता दिया है। काउंसलिंग में अब जैसे मान लीजिए एलेवेंथ वाले स्टूडेंट है तो उसका मैंने बता रखा है कि आपके पास फ़ोटो, सिग्नेचर, टेंथ की मार्कशीट और अगर कोई कैटेगरी सेलेक्ट किए हैं तो कैटेगरी, हाँ टेंथ की मार्कशीट में आपके साथ डॉट हो सकता है कि सर मेरे पास ओरिजिनल नहीं है, तो आपके पास डिजी लॉकर अगर मार्कशीट है तो आपने जहाँ से आप टेंथ किए वहाँ के हेडमास्टर प्रिंसिपल से उस पर साइन करा लीजिएगा और सील उस कॉलेज का मुहर जो साइन होता है वो लगवा लीजिएगा उस पर।
वो बहुत हद तक मान्य हो जाएगा, एएमयू उसको मान लेता है। कई बार देखा है कि उसको मान लिया गया है। ऐसे ही जो स्टूडेंट बीए में या BSc में काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे उनके पास भी ट्वेल्थ की मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट होना चाहिए। तो मे बी ट्वेल्थ की मार्कशीट अगर अभी तक नहीं आया ओरिजिनल, तो उस केस में वो भी डिजी लॉकर वाला मार्कशीट निकाल कर अपने स्कूल कॉलेज जहाँ से भी आपने ट्वेल्थ किया है वहाँ के प्रिंसिपल या हेडमास्टर जो भी हो उनसे साइन करवा के, सिग्नेचर करवा कर, और उस कॉलेज का एक सील होता है यानी एक मोहर होता है वो उस पर लगवा लीजिएगा और वो आपका काम आ जाएगा। याद रखिएगा काउंसलिंग में सारा ओरिजिनल चीज़ें अपलोड करिएगा, यानी कि यानी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट अपलोड करने की कोशिश करिएगा। जैसे अगर मान लीजिए डॉक स्कैनर वाला है तो कलर उसका प्रिंट निकलवाइएगा और उस पर साइन करवा के कलर ही अपलोड कीजिएगा, इससे दिक्कत नहीं होगा। तो ये आज तक के लिए था और मैंने काउंसलिंग को लेकर जो आपके डाउट्स थे मैंने लगभग सारा क्लियर कर दिया है। अब आपके पास एक ही ऑप्शन बचा है, अच्छे से काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करिए और कोई भी डाउट्स होता है तो आप कमेंट कीजिए, आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर लीजिए, आपको वहाँ पे रिस्पॉन्ड मिल जाएगा। Thank you.